वेलकम है दोस्तों अब हम लोग एडवर्ब की टॉपिक का पार्ट टू कवर करेंगे ठीक है हम लोगों ने पहले पार्ट बेसिक फॉर्म की पूरी बाते की थी जिसमें मैंने पूरी कोशिश किया कि आपको पहला पार्ट जो पूरी बेसिक कॉंसेट है एडवर्ब का वो मै पूरे concept के हिसाब से clear किया है अब हम लोग पढ़ेंगे उन चीजों को कि हमारे पेपर में जो questions बनते हैं वो किस टाइब के बनते हैं और उनमें क्या करना है ठीक है तो आज कम से कम हम लोग चार से पांच रूल को cover करेंगे 30 मिनट के अपनी वीडियो में और बहतरीन तरीके स ठीक है जितने सारे question इससे बनते हैं सारे question हमारे cover हो जाएंगे बस आप अच्छे से इसको watch करिएगा और अपनी copy में notebook में अपने लिखते रहेगा ठीक है काफी मज़ा आने वाला है इस वीडियो में भी तो आईए सुरू करते हैं adverb के part two को कल दोस्तों हम लोगों ने कल ही चर्चा किया हुआ था कि adverb of manner क्या होता है adverb of place क्या होता है adverb of time क्या होता है adverb of frequency क्या होता है I hope कि आप लोगों ने वो part देखा होगा सारा कुछ जिन लोगों ने उस part को देखा होगा उन्हीं को ये सारी चीज़े एकदम clear होते जाएंगी ठीक है तो आईए दोस्तों पहल जो रूल हमें पढ़ना है ठीक है पहले मैं समझा देता हूँ फिर एक ग्राफिक्स लेके आऊंगे जिसे आपको और clear हो ठीक है तो अब जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं उस पे हमारा ध्यान यह होना चाहिए कि तो देखिए उस पे अब जब पढ़ेंगे हम तो हमें दो पर रहेंगे अगर इस ऑडर में संटैंस लिखा रहेगा पहला रूल हम लोग पढ़ने ठीक है यहां पर आप पहला रूपढ़ रहे हैं आप अपको यह ध्यान रखना है कि इसमें पहले मैनर आना चाहिए फ्र प्लेस आना चाहिए फिर टाइम आना चाहिए ठीक है मोस्त यह rule रहेगा, यह rule आप लिख सकते हैं, अपनी copy में लिखेंगे क्या, कि अगर sentence में इन तीनों चीजों की बात हुई हो, तो पहले manner आएगा, फिर place आएगा, फिर time आएगा, ठीक है, इस चीज को आपको ध्यान रखना है, इसका मैं एक आपको image दिखाना चाहता हूँ, और image क जर्य समझाओंगा, ताकि आपको यह बात पूरी confirm हो जाए, clear हो जाए, ठीक है, आएए चलते हैं, उस image की तरफ, ठीक है, आएए दोस्तों, देखेंगा, वो image आ गया हुआ है, और इस image से हम clear करेंगे, कि क्या हमें समझना है, ठीक है, जैसे लिखा हुआ है, कि यदि वाक् आए, ठीक है, अब देखते हैं, इन में क्या हमें process अपनाना, कैसे हमारा sentence ही होगा, जैसे देखें, लिखा है, मृतुन जय, ran in the race, fast, अब देखें, race क्या हो गया, race हो गया, एक place, यहां पर बहुत अच्छे से explain है, और थोड़ा जूम आट कर लेते हैं, ताकि आपको clear हो, ठीक है, आईए, यह clear हो जागा, ठीक है, race क्या दोस्तों, यह है place, ठीक है, और fast क्या है, यह है manner, तो P और यम का तो कोई place हमने पढ़ा नहीं है, कि पढ़ा है, नहीं पढ़ा है, हमें क्या आपने बता है, कि पहले manner आएगा, फिर place आएगा, फिर time आएगा, तो यह तो उल थी, कि भाईया, fast का fastly नहीं बनता है, इस बात को आपको ध्यान रखना है, यह आगया manner, और यह आगया इंदा race, यह हो गया, क्या place, तो manner हो गया, प्लेस हो गया, भाई, sentence में time का जिकर नहीं है, तो time से हमारा कोई मतलब नहीं है, ठीक है, जब time का जिकर नहीं है, तो हमें time से कोई मतलब नहीं है, तो देखिए, इस ग्राफिक्स में आप देख पाएंगे कि कौन सा सही है, इसमें बहुत अच्छे से यह वाली line को cross कर दिया गया, क्योंकि यह place और manner बता है, यह वाली line को सही कर दिया, क्योंकि इसने manner और place को बता है, यह रहा manner और यह रहा place, clear हो होगा, next example में देख लिए, लिखा हो his parents, ठीक है, will arrive tomorrow here, अब यह tomorrow क्या हो गया दोस्तों, time हो गया, और यह क्या हो गया place, अब देखिए, कभी T और P का कोई मैंने sequence ही आपको नहीं बता है, sequence किसका बता है, manner आएगा, place आएगा, time आएगा, इसी का sequence है, तो T और P का तो कोई place ह नहीं है, कोई तरीका ही नहीं है, पहले place आता, फिर time आता, तो ठीक रहता, तो आईए, उसको सही कैसे किया गया, उसको देखते हैं, ठीक है, देखेंगा, आपर, काफी अच्छे से यहां explain हुआ है, लिखा हुआ है, देखें, example में, लिखा हुआ हुआ है, यह वाला example था, इस example का cross कर दे, क्योंकि time पहले आता, place बात में, आना क्या चाहिए, पहले place आने फिर time, तो देखें, his parents will arrive, यह रहा place, क्या रहा, place, और यह रहा time, हो गया ना sequence में, यहीं आपको ध्यार लखना है, तो जिन लोग उने first part नहीं देखा, उन्हें इस थोड़ी problem होगी इसे पूछे जाते हैं, तो फिर जाके manner, place, time, frequency, सब कुछ चेक कर डाली है, ठीक है, last example है किसी में देख लिए, लिखा है, राधा, dance, beautifully, last night in the school, अब दोस्तों एक चीज़ देखें, यह हो गया manner, यहाँ देखें, लिखा हुआ है, आपको बताया था मैने कि किसी भी यहाँ और अ पहले लिखा, इन्होंने manner, फिल लिखा, इन्होंने time, और फिल लिखा, इन्होंने place, तो यह तो कोई sequence नहीं हुआ, यह कोई sequence नहीं हुआ, sequence क्या दोस्तों, पहले manner आएगा, फिर place आएगा, time आएगा, यह तो आपको रट चुका होगा, पूरी line, MPT, ठीक है, तो इसको हो गया, यह place हो गया, यह हो गया, time, sentence क्या हो गया, पूरा sequence में हो गया, hope कि यह line आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है, ओके, तो दोस्तों, अब हम लोग फिर एक rule को समझेंगे, यह हमारा एक rule था, वो हमें clear हो गया, अब हमें एक rule और जानना है, इसी से related वो रूल है, अ लिखाओ, arrive, ठीक है, कभी आपके पास arrive लिखाओ, कभी कम लिखाओ, ठीक है, कभी कम लिखाओ, कभी गो लिखाओ, ठीक है, और एक और word जानिए, कभी inter लिखाओ, ठीक है, इन चार शब्दों का अगर subject के बाद यूज हुआ है, as a verb, ठीक है, अगर इनका यूज होगा sentence मे किस चीज में, as a verb, ठीक है, इसको समझते हैं, कि अगर ये sentence में आपके पास as a verb यूज हो रहा है, तो आपको याद रखना है, कि अभी तक जो हम लोगों ने order दिखा था, ठीक है, order के हमें बताए गया था, manner, place और time, तो इसको order change हो जाता है, दोस्तों, क्योंकि go लिखा है, कम लिखा, arrive लिखा और इंटर लिखा, ऐसे में order change हो जाएगा, और order क्या बनेगा, पहले भाया आ जाएगा, place और फिर आपको रखना पड़ेगा, manner, इनहीं पे बात होगी, ठीक है, clear कर पा रहे हैं, कि अगर arrive, come और go, enter, अगर sentence में आएगा, तो क्रम क्या हो जाएगा, पह arrive, come, go, etc., को यहां पे enter छोड़ गया, यहां पे enter लिख लेता है, ठीक है, इंटर इक्षाद छोड़ गया था, को वर्ब आफ मोव्मेंट्स बोलते है, ठीक है, वर्ब आफ मूव्मेंट्स, मूव्मेंट्स, ठीक है, कहा जाता है, इनके साथ पहले adverf of destination आता है, मतलब पहल आएगा फिर मैनर आएगा आएगा आएए देखते हैं संटेंस में लिखा हुआ है दा गर्ल्स वेंट कुईकली हो अब देखे दोस्तों हो क्या रहा है कि यहां पर तो आ गया वर्ब जो कि हमने बोला था कि गोवेंट गोवेंट कौन तो फॉर्म बन जाएगा को का फॉर्म कोई क्ली क्या हो गया यह मैनर हो गया अपको पता है कोई भी य वाला वर्ड क्या होता है तुरंत का तुरंत मैनर वाला होता है और यह हो गया प्लेस एक कहने के एकॉर्डिंग तो मैनर प्लेस और टाइम होता है वह बात तो क्लेर है लेकिन इसमें सही क्या होगा और किन व चुछ आजाता है चलिए दोस्तो कुछ और नियम को देखते हैं पहला नियम हमारा हो गया है अब हम बढ़ेंगे कुछ और नियम पर ठीक है आइए देखते और कौन सा निया हमाएप पास है देखेगा इसको उपर कर लेते हैं अभी मैं फिर से रूल सापको समझा दूंगा ठीक है देखेंगा अब हमापस जो नियम आ रहा है वो नियम हमें ध्यान से देखना बड़ा है ठीक है जैसे अगर कभी आपके sentence में ठीक है किन की बात हो टू की बात हो ठीक है तू लिखा हुआ है और टू के साथ कुछ यूज ह ठीक है तू के साथ क्या यूज हो मच का यूज हो इसमें ठीक है कभी टू के साथ मच का यूज हो ठीक है तू मच लिखा रहेगा तो जब टू मच की बात करेंगे तो यहाँ पर आएगा noun अपको ये रूल याद रखना इसमें question पूछे जाते हैं तो मच की बात होगी तो पर आएगा भी यह adjective तो यह rule आपको clear रखना है इसमें rules आपको बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा ठीक है तू मचाएगा तो noun रहेगा much to रहेगा तो adjective अच्छा इसमें question कैसे पूछा जाता है उसको देखने ठीक है changes क्या क्या करने है उसको भी देखेंगे ठीक है आएए समझते हैं example मैं यहीं पर लिखता हूँ ठीक है ताकि आपको समझ में आई यह बात देखेगा मैं पहला example यहाँ पर लिखा हूँ है जैसे लिखा हूँ है he has ठीक है he has got या gut जो भी आप पड़ेए got ठीक है मच लिखा हूँ है देखेगा मच यहां लिखा है टू इसको सही कर लेते हैं थोड़ा अच्छे से लिखा है थोड़ा और अच्छा रहे ठीक है देखेगा इसको थोड़ा short कर लेंगे तो पूरा हम लोग को दिखने लेगा ठीक है आईए क्या example लिखा हूँ है he has got much टू ल example हो गया ठीक है पहला example हो गया इस example का अगर हम लोग पार्ट अलग कर दें समझने की कोशच करिए है जैसे मैं बताना चाहरा हो ठीक है मैंने इसका पार्ट अलग कर दिया मान लेते मैंने यहां से क्रॉस कर दिया यहां से मैंने क्रॉस कर दिया और यहां से आगे का पार्ट no error का है ठीक है आईए एक question और लिखते है इसी पर ताकि ये बात भी आपको और अच्छे से clear हो जाए ठीक है लिखा हुए pain क्या है पहले तो इसी पर example confirm कर लिए ठीक है जैसे pain लिखाना pain क्या है एक noun है अब देखे हमें बताया गया अपने रूल्स हमें बताया है कि यह अगर टू मच लिखा रहेगा तभी नाउन लगेगा ठीक है तो आपके पास आप दो तीन तीन बाते हो गए कि यह हम क्या करें इसमें कि सही हो जाए तो आपके पास बड़ा अच्छा सा option है कि आप क्या करें आपके मन में आएगा कि ऐसा है यह जो पेन लिखा हुआ है ठीक है इसको सही कर लेते हैं ठीक है यह जो पेन लिखा हुआ इसको और अच्छे कलर भी लेते हैं ठीक है यह जो पेन लिखा हुआ ठीक है इस पेन का क्या कर दिया जाए एडजेक्टिव बना लिया जाए तो द करने जाना किसके एकॉर्डिंग इसके एकॉर्डिंग जैसा यहां लिखा रहेगा इसके बाद में वही क्लियर करेगा कि यहां पर क्या आएगा तो नाउन वाले हिस्से के साथ क्या चलना है मच्टू चलना है तो क्या करना पड़ेगा यह मच्टू जो लिखा सौरी से और एक example देखते ताकि आपको पूरा समझ में आए है च्छीम आए है कि अ तो आई देखते हैं ह कि स्टी्ट कम लेते हैं सेकने ग्जाम्पल को काफी कुछ समस्में आएगा जैसे मैंने लीखा तिक हुआ है यहां पे लिख दिया इर्टेस हीनल के और आगे बढ़ाते हैं oh dear it is to much it is too much painful Hor reputation पर एस्तरल की पीइनन्फुल ठीक है और आगे इस थे एक्साम्प्ल बढहते है विस्ट्पीइनम्फुल फिछ पर के फार अस अब देखे दोस्तों इसमें आपको क्लियर करना इसमें क्या हो सकता है यह मैंने पार्ट अलग कर दिया ठीक है अब क्या करना है यहां माले यहां वाले हिस्से को सही मानना पड़ेगा कि वहां जैसा तो आपको थोड़ा समय ऊपर लेके जाओं त chatting में आ तो आपकोमлек्ट कारेंगे ठीक है तो आपको मच्टू चाहिए ठीक है यह कि गया हम देखे इसमें क्या करना पड़ेगा इस लॉलाइन में क्रॉस करना पड़ेगा करिंगए इसकी मतलब कि अगर यहां पर adjective की बात है तो यहां पर much to का यूज होगा अगर यहां पर noun की बात है तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे हमेशा too much का यूज करेंगे hope की यह बात आपको समझ में आई होगी बहुत ही अच्छा रूल था जो मैंने आपको explain कर दिया ठीक है आईए बढ़ते एक नए नियम की तरफ ठीक है एक हम लोग नए नियम की तरफ बढ़ेंगे लाइन क्रोस कर लेते हैं ठीक है एक नए नियम की तरफ चलते हैं ठीक है चलिए एक नए नियम देखते हैं चलिए दोस्तों एक नए नियम की तरफ नए नियम हमापस क्या है उसको समझिया नए नियम यह है कि अगर sentence में आप still का rule पढ़ दें ठीक है आप क्या पढ़ दें कि इन्हें समझने की कोशिश करेंगे इनका क्या angle है क्या definition है कैसे इनका sentence में use होता है पहले हम इसके rules को जानेगे तरीखेंगे फिर sentence में इसको लाके रखेंगे ठीक है आई इसके rules को समझने कोशिच करते हैं देखें खें आए कि अगर आपके पास sentence में कभी केबल still की बात अ दोनों की मीनिंग है अभी तक जो भी आप बोल लिजे ठीक है दोनों की मीनिंग सेम है ठीक है अब इस्टिल का यूज कहां कहां होता है ठीक है पहले तो एक बात आप जानिए कि इस्टिल का यूज आप क्या करेंगे हमीशा अफर्मेटिब में करेंगे और कहां करेंगे हमें बताया गया उस रूल को देखे और आपके पास एक जो नियाब है कि इस्टिल का यूज हो गया अफर्मेटिव इंट्रोगेटिव संटेंस में और एक नियाम आपके पास यह है कि जब कभी आपके पास helping वर्ब आएगा ध्यान से देखते चलिए अगर कभी helping वर्ब आएगा ठीक है तो helping वर्ब के बाद ठीक है helping वर्ब के helping लिखेंगे और यहां पर मान लिजे कुछ भी हो कोई object type का हो या कह सकते हैं कोई adjective type का हो या आप कह सकते हैं कोई verb type का कुछ आप दा लिए लिखा यहां पर कुछ भी लिखा तो helping के बाद वर्ब करके बोलते हैं ठीक है helping embod के बाद यहां पर श्चिल का यूज करेंगे ठीक है इस प्लेस पर श्चिल का यूज करेंगे अगर helping work sentence तो यह बात आपको क्लियर है तो और आगे थोड़ा सा इसका नियम देखते हैं इसी में सौर्ट करते हैं लाइए इसको थोड़ा सा छोटा करते ताकि आपको क्लियर हो जाए ठीक है एक नियम आपने बताया क्या कि इस्टिल का यूज का होता है अफर्मेटिव क्यारा एक जगा और आप इस्टिल का यूज करेंगे कि आप तुरंट सब्जेक्ट पा जाईए ठीक है सब्जेक्ट लिखाओ और में वर्ब लिखाओ ठीक है अगर सब्जेक्ट लिखाओ और क्या लिखाओ सीधा में वर्ब लिखाओ तो ऐसे कंडिशन में आप इस्टिल का यूज यहां करेंगे ठीक है यहां पर आपके पास सिस्तिल का यूज रहेगा तो दो बाते आपको आपने पाया कि जब हेल्पिंग वर्प के रहेगा तो हेल्पिंग वर्प के बात लगेगा और अगर में वर्प है तो में वर्प के पहले लगेगा यह बात आपको क्लियर से छी है जैका है और आएसके एग्जामपल देखते हैं तकि ये बात आपको क्लियर हो जाएं पूरा ने देखे हैufen देखते हैं इसके दो तिन क्जामपल आपको झांफिये हैर पहला एक्जामपल हम लोग लेखे है जैसे हम लोग अगर बोले कि कि देखेगा सी इस थोड़ा हम लोग इसकी एक्जाम्पल को दूर करते हैं ठीक है इसको इरेज कर लिया जाए तक ही अच्छे से हमें समझ में आए ठीक है ठीक है आते हैं एक्जाम्पल लेते हैं जैसे ही इस ठीक है ही इजस्ति यह एस इस्तिल हैं ही इस इस इस्तिल फ्लेंग ही इस इस्तिल फ्लेंग टेक nam तो यह क्या हो गया एक घ्रपिंग और पो गया एक ऐसा में वर्प जैसे एक एक्जाम्पल बॉन लेते हैं ही he is still he is still ठीक है he is still comes he is still comes to coaching कर ले थे ठीक है to he is still comes to coaching ठीक है एक एक्जामपल ही हो गए अब समझ येगा बहुत अच्छे से ठीक है अब ही हमें बताया गया कि अगर कोई helping verb आ जा ठीक है और उसके बाद कोई main verb कोई object कोई adjective कुछ भी लिखा तो still का use कहा होगा इस place पे होगा तो place क्या है एकदम से helping verb के बाद main verb के पहले ठीक है कहरा कि अगर sentence पर diet कोई main verb आ जाए यहां पे जैसे main verb आ गया और यहां subject आ गया तो still का use कहा होगा main verb के पहले तो यह आपने use इसका correct और सही से पढ़ा होगा ठीक है use में कोई गलती नहीं है तो एक rule तो आपने यह clear किया ठीक है still का use कहा actual में होता है ठीक है तो यह तो use जो था वो क्या था positive में था जो हमें बोला गया affirmative example में ठीक है अब यह एक आपको जो use करना है इसका वो करना है interrogative sentence में जो आपने पढ़ाया ठीक है interrogative में जो example आपने पाया ठीक है यह बात clear है अब interrogative का एक example देख लेते हैं यहाँ पर हम लोगों ने लगा दिया still ठीक है is the child still example मिल गया is the child still यहाँ लिख देते हैं हम लोग beeping ठीक है is the child still beeping तो यह एक interrogative यूज हो गया तो दो बाते आपको clear रखना still को लेके क्या होता है एक तो interrogative में यूज होता है यहाँ पर जो यूज मिला है वो interrogative यूज हो गया और यह सारे जो positive में यूज हो गया कहाँ कहाँ इसका place था मैंने बहुत अच्छे से clear कर दिया ठीक है यही यूज आपको clear रखना ठीक है अब हम इसी के आगे yet की बात करेंगे चलिए yet की तरफ चलते है जो आपको clear करना है yet की बात करते है yet की तरफ चलते है तो आपको काफी explain करके yet के बारे में समझाया जाएगा आईए yet के बारे में समझते है पहले yet के बारे में थोड़ी सी कहानी इसमें भी सीखते है yet का huge भी क्या होता है अब तक का ही अर्थ होता है ठीक है यट का भी यूज अब तक की अर्थ में होता है लेकिन इसका यूज कहा करना है उसको देखिए एक तो आप इसका इंट्रोगेटिव में ना करके अभी नेगेटिव में यूज करेंगे ध्यान से देखिए अभी नेगेटिव में कभी कभी क्या होता है कि आपको यह बात ध्यान रखना है कि कभी कभी क्या होता है यह इंट्रोगेटिव में भी यूज होता है तो इसको भी आप ध्यान रखिए ठीक है इंट्रोगेटिव में भी होता है तो बात क्या क्लियर हो रही है कि यट का यूज नेगेटिव याद क्या रखना है ठीक है इंट्रोगेटिव तो भूली जाए इसका याद रखिए हमेशा नेगेटिव वाला ठीक है नेगेटिव में तो होना ही होना है संटेंस का बीना नेगेटिव का यह लिखाए नहीं जाएगा ठीक है तो नेगेटिव में तो कर इस यूझि होगा ठीक है यह यह यहाट कहँ करेंगे तो यह यह baru करेंगी हो यह हमेशा संटेंस कटीक है है कहाँ पर संटेंस की कि इग्दम लास्ट में रहेगा हमेशा संटेंस की आखरी में यूझ होगा बात κयार करें की रखिया Hag Rhiniya एक बात और इसी में देखिया ठीक है ठीक है ठीक है एक तो संटेंस के आखरी में यूज होगा यह बात हमें क्लियर हो गया और हमेशा परफेक्ट टेंस में यूज होगा ठीक है यह बात तो और इंपॉर्टेंट हमेशा परफेक्ट टेंस और कौन सा परफेक्ट हमेशा या फिर उसे पास्ट पर्फेक्ट बोलिया हमीशा पर्फेक्ट टेंस में इसका यूज होना है कहां होगा संटेंस की एकदम आखरी में होगा ठीक है यट का यूज ठीक है नेगेटिव यूज में नेगेटिव यूज होता है इंट्रोगेटिव भी यूज कर लेंगे लेकिन mainly क्यों और नंगेटटेव यूजोगा और ये एंग्जामपल में समस्सक्राइग तो जिए तो काफिया आएगा कि एक्जामपल लेते हैं ठेके एक्जामपल देखेगा इसमें काफी अच्छा अच्छा लिखा है जैसे रिखा है यहां मैंने लिख दिया रीच्ट यह यहां मैंने लिख दिया और एक दो और लिख लेते हैं ताकि यह बात आपको और क्लियर हो जाए ठीक है एक इकसामपल और लेते हैं देखेंगा लिखा हुआ है जैसे लिखा I have I have understood ठीकह है I have understood ठीकह है I have understood पूरे संटेंस को लिख लेते हैं I have understood तिक है आप एव अंडस्टूड इट यट अब देखिएगा मजा कोश्चन का ताकि आपको रहा ठीक है मैंने पार्ट हलग कर दिया टिक है पार्ट यहां से डिवाइड कर दिया यहां से वी एक वाइट कलर का ले पार्ट अलग कर देते हैं लिजे भी यह पार्ट अलग हो गया नो एरर का पॉर्शन बन गया क्या सही होगा कैसे करना ठीक है अब देखिए आब कहरा कि जब भी कभी संटेंस में ठीक है यट की बात होगी तो पहले चीत ध्यान रखने है वो टेंस हमेशा परफेक्ट टेंस रहेगा मुझे परफेक्ट बोली है पास्ट परफेक्ट टेंस को रिलेट कर रहा ठीक है यह क्या करेगा परफेक्ट टेंस लेगा और हमीशा क्या होगा नौट के साथ ही होगा तो यह जो है लिखा न इसके साथ आपको यहां पर नौट लगाना है तो संटेंस क्या बन जा तो आप क्या करेंगे यहां पर नॉट का यूज करेंगे होप की ये बात आपको क्लियर हुई हो कि इसका यूज कैसे करना है क्लियर हो गया होगा ठीक है तो और आगे बढ़ते हैं